Hello friends, आज मैं आपको Young and Beautiful ये 2013 की एक French movie explain करने वाला हूँ इस movie में हमारी main character अपने आपको discover करती है उसके बाद एक गलत रास्ता यानि prostitution में चली जाती है इसके बाद कुछ होता है जिसके उसके उसकी पूरी life change हो जाती है ये आज की हमारी movie की storyline है explanation स्टार्ट करने से पहले मैं आपको request करता है कि प्लीज अगर आपको वीडियो चलागा तो इस पर comment और like जरूर कर दीजेगा तो बिना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमारे main character इसाबेला ये एक beach पर sunbat ले रही है उसका अभी अभी एक boyfriend बना हुआ है उसे ढूनती ढूनते वो उसके घर तक आया था इसाबेला कहा है कि किसी को भी पता नहीं था उसे ढूनते हुए उसका brother Victor ये sea shore तक आया उसे बताता है कि उसका boyfriend आया हुआ था इसाबेला बोलती है कि मदर को ये सब बात नहीं पता चलनी चाहिए उसकी मदर उसे बहुत सारे questions पुछेगी और ये उसे अच्छा नहीं लगता और एक problem ये भी है कि इसाबेला फ्रेंच है और उसका boyfriend जर्मन ये बात जब किसी को पता चलती है तो क्रिंजी मुवमेंट हो जाता है तो इसलिए चुबा कर रखना चाहती है इसाबेला चाहती थी कि मदर को पता ना चले पर मदर को पता चल चुका है मदर इसाबेला को कहती है कि एक रात वो हमारी family के साथ डिनर कर सकता है इजावेला गेथी है कि वो इतना स्मार्ट नहीं है में उसे कहीं भी इन्वाइट नहीं करना चाहती इजावेला का बॉयफ्रेंड बीच पर था तो वो भी वहाँ पहुझ गई बॉयफ्रेंड का नाम फिलिक्स है फिलिक्स इसावेला के पास आता है रात में एक पार्टी होने वाली है तो उसमें उसे इन्वाइट करता है वो पार्टी में तो जाना जाती है पर अगर सब के सामने गए तो प्रॉलम आ सकता है उसका परदर उसकी फैमिली को डिस्ट्राइक करता है और इसावेला पीछे के दरवाजे से निकल जाती है इसके बाद हम देखते हैं कि इसावेला और फिलिक्स ये दोनों बीच पर वॉक करते हैं आइसक्रिम खाते हैं बीच की सैंड पर हैंग आउट करते हैं ये दोनों फिर यहीं इंटिमेट हो जाते हैं इसाबेला का यह first time था रात में फिलिक्स इसाबेला को घर तक छोड़ने के लिए आता है इसाबेला का brother worried था तो इसाबेला के room में ही सो रहा था उसे actually पता था कि आज इसाबेला क्या करने वाली है यह brother sister एक दूसरे के साथ transparent है विक्टर इसाबेला से बोच्छता है कि वो कैसी है पर इसाबेला उसे वहाँ से निकल जाने के लिए कहती है उसके लिए यह ज़रा अजीब experience था एक दो दिन में इसाबेला का 17th birthday आता है यहाँ celebration के लिए उसने फिलिक्स को नहीं बुलाया यह summer चल रहा था अपने फादर से मिलने के लिए यहाँ आई हुई थी एक्च्वल में उसकी मदर और फादर का divorce हो चुका है तो हर summer वो अपने फादर से मिलने के लिए यहाँ आती रहती है उससे पता था कि उसकी और फिलिक्स की relationship जादा आगे नहीं जा सकती है वैसे भी उसे सिर्फ वो यूजी कर रही थी जब वो फिर से अपने घर रिटन हो रही है तब रस्ते बर उसे फिलिक्स देखता है पर वो फिर से मोड कर भी नहीं देखती है लाइफ के साथ आगे बढ़ जाती है इसके बाद हम directly autumn season देखते है बहुत सारा time गुजर चुका है इसावेला अपने क्लाइंट से मिलने के लिए होटेल में आई हुई है वो पैसो के लिए आजकर लोगों के साथ सोती है आजकर उसका क्लाइंट एक बहुत ही बुड़ा आदमी है वो जब इसावेला को देखता है तो कहता है कि तुम्हारी एज तो तुमने बहुत ही जादा वताई थी उसे वो अंडर एज लगती है इसावेला भी कहती है कि तुम भी तुम्हारे फोटो जैसे नहीं हो उसने एक उनलाइन वेबसेट पर रेजिस्टर किया था जिससे उसे क्लाइंट मिलते है इसी वज़े से इन दोनों को जो इन्फो मिली है ये जरा सी गलत है ये जो अब होटेल का क्लाइंट है इसका नाम है जॉर्ज जॉर्ज फिर इसावेला को उसके पास बैठने के लिए कहता है उससे हो पोचता है क्या तुम स्टुडेंट हो इसावेला गेती कि हा वो गहता है कि आजकल हाला थे खराब चल रहे है जॉर्ज फिर इसावेला को उसके पास बैठने के लिए गहता है उससे सहारता है और बोलता है कि तुमारी आईस बहुत ही ब्यूटिफुल है इन में एक अजीब सा दर्थ है इसके बाद ये दोनों intimate हो जाते है इसके बाद हमें directly इसावेला का classroom दिखाया जाता है इस classroom में एक poem पर discussion चल रहे है वो poem क्या थी ये important नहीं है क्योंकि इस discussion से इस movie की story पर एक background commentary की जाती है इसमें से एक लटका कहता है कि summer था summer में आपको joyful एक happiness mensus होता है इसमें जो नशा है इसके बारे में पोएम थी दूसरा लटका कहता है कि ये पोएम जॉय और सैडनेस के बारे में है एक एडवेंचर हुआ पर उसके बाद भी आप अकेले ही रहे गए इसमें से दूसरी लटकी कहती है कि ये पोएम प्यार ढूनने के बारे में है अगर हम movie की situation देखें तो Isabella ये सब क्यों कर रही है ये भी यहाँ से define होता है summer खतम हो जाने के बाद Isabella को एक adventure चाहिए था इसलिए वो ये सब कर रही है इसमें और एक mini निकल कर आता है ये सब वो कर रही है पर फिर भी sad है वो कुछ ना कुछ तो सही ढूड़ना चाती है पर अभी तक उसे कुछ भी मिल नहीं रहा Isabella के class में एक लड़का उसे पसंद करता है पर उसे वो जादा भाव नहीं देती है Isabella continuously अलग-अलग client से मिलती रहती है एक businessman उसे hire करता है सिर्फ अपने आपको please करता है पर उसे touch भी नहीं करता उसे हो पूरे पैसे नहीं देता Isabella उसे बुछती है तो गहता है कि तुमारी इतनी जादा price नहीं है वो उस पर कुछ भी कर नहीं पाती है एक दिन उसकी मदर उसे ठेटर ले जाना चाती है पर Isabella गहती है कि मुझे बहुत सारा study करना है मैं नहीं आ सकती है उसकी मदर उसे समझाती है कि जब मैं तुमारी एज की थी तो बहुत मजी करती थी parties में जाती थी अलग-अलग चीज़े try करती थी ये conversation थोड़ी सी quirky है क्योंकि Isabella क्या करती है इसके बारे में मदर को कुछ भी आइडिया नहीं है जब ए ठेटर पहुचते है वहाँ पर Isabella को उसका client George दिखता है वो एक तुसरी लड़की के साथ वहाँ आया हुआ है इंटर्वल में Isabella उसके सामने जाकर उसे dirty look देती है यहाँ पर Isabella notice करती है कि उसके मदर उनके family friend के साथ flirtatiously बात कर रही है उसे लगता है कि उसकी मदर का affair चल रहा है Already Isabella को उसके stepfather और मदर के साथ रहना पड़ता है थोड़ी दर में Isabella को George का message आ जाता है इसके बाद यह regularly मिलने लग जाते है एक दिन वो George से पूछती है कि ठेडर में तुम्हारे साथ वो लड़की कोन थी George कहता है कि वो मेरी daughter थी बहुत सालों तक हमने एक दुसरे से बात नहीं की थी अब मैं हम दोनों में relationship सुतारना चाहता हूँ इसलिए मैं उससे मिलता रहता हूँ इसलिए उससे पुछती है क्या तुम अच्छे husband हो गयता है कि मैं try करता हूँ George इसलिए से भी उसके बारे में पूछना चाता है पर वो कुछ भी बताती नहीं इस बार जब वो intimate हो रहे थे तो अचानक से heart attack की वज़े से George की date हो जाती है Isabella बहुत डरती है उसे बचाने की कोशिश करती है पर करनी बाती है वो जल्दी से वहाँ से भागने की कोशिश कर रहे थी है पर बात्रूम में वो गिर गए उसके सर पर थोड़ी सी चोट आती है यही बात्रूम में George कुछ performance की गोलिया लेता था ये भी उसे मिलती है इनी गोलियों की वज़े से उसे heart attack आ गया पुलीस को पता चलने के बाद investigation होती है डारिकली Isabella की मदर सिल्विया के पास पुलीस आते हैं Isabella क्या करती है इसके बारे में सब कुछ बताते है जो incident हुआ था इसके बारे भी भी मदर को पता चलता है मदर पहले तो बिलिव नहीं कर पाती उसे लगता है कि Isabella ये सब नहीं कर सकती है जब पुलीस उसे सब सबुत दिखाते हैं Isabella जेजिस होटेल में जाती थी वहां कि CCTV कैमेरेस से निकाले हुए image जब वो देखती है तब उसे शौक लगता है पुलीस उसे कहते हैं कि Isabella 17 साल की है इसी वज़े से उसे कुछ भी सजा विगरा नहीं होगी लीगली तो उसे विक्टिम ही माना जाएगा और भी investigation के लिए सिलुया के साथ वो घर पर आते हैं Isabella का laptop वेगरा देखते हैं वहाँ पर उन्हें Isabella इंटरनेट से client ढूंदी थी यह सब पता जल जाता है Isabella ने सब कुछ पैसे सेव करकर रखे थे यह सब पैसे भी उन्हें मिल जाते हैं जब Isabella घर पर आती है तो उसकी मदर उसे बहुत मारती हैं उसे पूछती है तुमने किया क्यों Isabella उसे कुछ भी नहीं बता दिया मदर अब Isabella को लेकर बहुत ही worried है उसका हस्बन से समझाता है कि Isabella बहुत ही beautiful है उसे offer मिली होगी शायद वो refuse नहीं कर पाए अब Nixon में Isabella पुलिस को statement दे रही है actual में कोई एक आत्मी ने approach किया था उसने उसके साथ सोने के लिए Isabella को एक deal दी अपना number देखकर वहाँ से हो चला गया Isabella गहती है कि मैंने सोचा और मुझे लगा कि मुझे try करना चाहिए जब वो उस आदमी के साथ थी तो उसे कुछ feel नहीं हुआ जब पहली बार वो अपने first boyfriend के साथ थी तभी भी उसी कुछ भी feel नहीं हुआ था वो गहती है कि first time यह सब करना मुझे अच्छा नहीं लगा पर बाद में मुझे फिर से करना चाहिए ऐसा लग रहा था उसने फिर एक second phone ले लिया उसे से हो client से बात करती थी लेडी officer उसे पुछती है क्या तुम continue करने वाली हो Isabella कहती है कि मुझे पता नहीं है officer उसे समझाती है कि यह बहुत ही dangerous था तुम्हारे साथ कुछ भी हो सकता था Isabella ने जो भी सब पैसे कमाए थे यह सब अब उसकी mother रखने वाली है dinner devil पर discussion होती है कि उस money के साथ क्या किया जाए तो mother कहती है कि हम इसे donate कर देंगे इस बात को लेकर Isabella बहुत ही upset है mother Isabella को therapist के पास लेकर आती है mother कहती है कि इसे पैसों के कोई भी ज़रूरत नहीं थी इसे pocket money देती हो इसे जो भी चाहिए यह वो buy कर सकती है Isabella के father भी उसे पैसे send करते रहते है इनमें discussion होती है कि Isabella के पैसों के साथ क्या करना चाहिए therapist कहता है कि वो उसने कमा है यह उसे ही मिलनी चाहिए एक दिन Isabella के family friends अपने बच्चों को घर पर छोड़ कर बहार जाने वाले थे Isabella को वो babysit करने के लिए पुलाते है जब रात में वो घर पर आते है तो अजबन कहता है कि हम Isabella को छोड़ कर आता हो पर wife को Isabella के बार में पता है वो उसे खुद घर छोड़ने के लिए आती है उसके stepdad टीवी देख रहे थे Isabella उनके पास आकर बठती है उन्हें देखकर हसने लग जाती है वो पोचता है कि तुम ये क्या कर रहे हो कहती है कि तुम बहुत ही funny हो तुम मुझे बहुत हसाते हो stepdad उसे समझाने की कोशिश करते है कहते है कि मुझे पता है कि तुम एक teenager हो तुम कोछ experiment करना चाहती थी तुम्हारी mother को तुमने बहुत hurt किया है इजावेला अपने stepfather से भी flood करकर बात कर रहे थी मदर ने जब एदेखा तो गुसे में फादर को लेकर वो चली गए मदर कहती है कि मुझे इजावेला से घीना दिया Nixon में हम देखते है कि इजावेला अपने therapist के पास आई हुई है therapist उसे पुछता है कि उस आदमी के मर जाने के पाद तुमने stop यू कर दिया वो गहती है कि मैं Josh से बहुत बार मिली थी therapist पुछता है कि क्यूँ वो गहती है कि वो बहुत ही sweet था उसे वो अच्छा लगने लग गया था उसे मुझसे ज़्यादा कुछ चाहिए नहीं था वो हमेशा मुझे सहला आता रहता था जिस दिन उसकी date हुई उस दिन वो पहली बार ही intimate हुए थे इजबेला फिर खेती है कि मुझे बहुत ही गरत लगा पहली बार मैं जो काम कर रही हूँ एक करते हुए मुझे डर्टी लगा इसके बाद वो continue करना नहीं चाहती थी इसके बाद नेकसिन में हम देखते है इजबेला की friend का break up हो चुका है वो उसे cheer up करने के लिए और आद में party में जाने वाले है इस party में उसे अच्छा नहीं लगता वो ज़रा silence के लिए बाहर आजाती है उसका classmate Alex उसे मिलता है Alex वही classmate है जो उसे पसंद करता है वो फिर directly उसे पूछ लेता है क्या मैं तुम्हें kiss कर सकता हूँ वो थोड़ी सोच कर उसे हा कह देती है ये दोनों फिर party में आकर dance करते है रात बहर बाते करते करते है city में घुमते है Paris का famous bridge इसको भी visit करते है इनकी date बहुत beautiful थी है इसके बाद movie में spring आता है और एक season बदल चुका है Alex और Isabella अब relationship में है जिसे हमें पता है कि time गुजर चुका है और Isabella अग Alex के साथ नहीं रहना चाहती है उसे कहती है उसे कहती है कि मैं तुम्हारे प्यार में नहीं हूँ और से break up कर लेती है जिस excitement के लिए वो लोगों से मिलती थी उसकी life से missing है उसके पास अभी भी उसका दूसरा mobile है इसे वो on करकर देखती है तो उसकी previous client से बहुत सारे messages उसे आय हुए है एक message George की wife की तरफ से है उससे मिलना चाहती है जहाँ पर George और Isabella मिलते थे वही पर ये मिलते है George की wife है दिये कि जिस लड़की से मेरा husband मिलता था एक बार मुझे उससे देखना था Isabella उसे sorry कहती है wife कहती है कि तुमारी इसमें कोई भी गलती नहीं है वो पहले ही बिमार था तुमारी जैसे इतनी beautiful लड़की से प्यार करते करते हो मन गया इससे अच्छी date क्या हो सकती है वो कहती है कि तुम बहुत ही beautiful हो तुम में एक दर्थ है यही चीज थी जो George भी Isabella को कहता था George की wife कहती है कि मैं भी जब यंग थी तो तुमारी जैसे ही दिखती थी अगर हम इसे फिर से analyze करें तो George अपनी young wife को याद करता था Isabella के साथ पहले कभी भी वो intimate नहीं हुआ था उसे सिर्फ वो सहलाता रहता था उसे देखता रहता था जब वो उसके साथ पहले बार intimate हुआ तभी उसकी date हो गए Isabella जो करती है यह George की wife को intimate dating लगता है इसके बाद वो Isabella को George की जहाँ date हुई थी वहाँ पर लेकर आती है वो गहती है कि एक बार मुझे room देखना था Isabella भी यही चाहती थी उसके पास आकर उसे लेटने की लिखेती है जिस तरह से George Isabella को सहलाता था उसी तरह से wife भी Isabella को सहला कर उसे सुरा देती है Isabella जब उठी तो George की wife वहाँ से चली गई थी यही movie end हो जाती है आपको लग सकता है कि बहुत अबरप्ट ending है और ऐसा नहीं है और हम देखें तो Isabella और George की wife यह दोनों closure जाती थी George की wife देखना चाहती थी कि वह कौन थी इसके बाद George चाय करता था जब उसने Isabella को देखा तो उसे उसका reason पता चल गया शायद George और उसकी wife की relationship जैसे पहली थी वैसी नहीं रही वो अपनी wife को मिस करता था Isabella में भी उसे अपनी wife ही दिखी George की तरह Isabella को सहला कर वो अप इस situation से move on कर गए Isabella के ending के बारे में हम बात करें George के मर जाने के बाद वो भी disturb हो चुकी थी उसके बाद उसकी relationship होई है पर सही से closure नहीं मिला था George की wife से मिलने के बाद उसे भी शायद closure मिल चुका है Isabella के बारे में आपको बहुत सारी चीज़े करत लग सकती है और वो थी गलत एक fact ये भी है यूँ एक teenager थी इस age में हर कोई अपने आपको ढूणने की कोशिश करता है सबका process अलग है उसका भी इसी तरीके से एक गलत अजीव सा अप्रोच था इसी तरह से movie end होती है और आज का वीडियो हम यही खतम करते है और आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आध रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इंट्विशन आइकोन दबाराएं मत भूले हम भी से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक ले thank you और आप हमने आपका ख्यार रखिया